Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा न्यू डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेकर सात फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। आठ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके सात फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। ये जो स्कैलप बॉर्डर मैंने यहाँ पर बनाया है, इसकी वीडियो मैं पहले ही चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक इसकी वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल पर इसकी वीडियो देख लीजिए। वीडियो का लिंक मैं कम्युनिटी में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, वहां से आप वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इस डिजाइन को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने लिए हैं थर्टी नाइन यानी उनतालीस फंदे, आठ के मल्टीपल करके और सात फंदे एक्स्ट्रा। अब डिजाइन की ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा कि डिजाइन की पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक और ये दो, ये दो फंदे उल्टे बुनने के बाद यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए धागा पीछे करेंगे, एक दो और ये तीन, ये वाली केबल तीन फंदों पर बनती है। तो जो बीच वाला फंदा है इसका देखिए एक फंदा हमारा जो सिलाई पर है इसे छोड़ देंगे, दो और ये तीन, जो तीसरा इसका होल है इसमें सिलाई डाल लेंगे, एक फंदा यहाँ से हम एक्स्ट्रा बनाएंगे और इस फंदे को इतना सा लूज रखेंगे। फिर ये तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। देखिए एक दो और ये तीन। अब देखिए जो बीच वाले फंदे में हमने तीसरे वाले होल में एक फंदा एक्स्ट्रा बनाया, उसी होल में फिर से सिलाई डालेंगे, एक फंदा हम और एक्स्ट्रा ऐसे बुन देंगे। ये फंदा भी आपका इस फंदे के जितना ही लूज होना चाहिए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागे को पीछे करेंगे, इस एक फंदे के हम पांच फंदे बनाएंगे। तो देखिए इस फंदे को ऐसे सीधा बनाएंगे, सिलाई के ऊपर ऐसे धागा लपेट देंगे तो दो फंदे हो गए। इसी फंदे को हम फिर से सीधा बुनेंगे तो तीन हो गए, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे तो चार हो गए, तीसरी बार फंदे को सीधा बुनेंगे तो पांच हो गए और इसे उतार देंगे।
अब धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे। देखिए, एक और ये दो। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने आठ फंदे पर डिज़ाइन बनाया है। तीन फंदे पर ये वाली केबल बनती है, दो उल्टे, एक फंदे से हमने पाँच बनाए हैं और फिर से दो उल्टे। अब इसी डिज़ाइन को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए, धागा पीछे कीजिए और तीन फंदे की केबल बनाएँगे। तो तीन फंदे के जो बीच वाला फंदा है उसके तीसरे होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा लूज बुनेंगे, फिर ये तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। यहाँ पर ऐसे अंगूठा रखेंगे, इस होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक बार फिर से हम यहाँ से फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये तीन फंदे की केबल बनी है। अब धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदे के पाँच फंदे बनाएँगे। एक फंदा बनाया और ये देखिए सिलाई के ऊपर इस तरह से धागा लपेट देंगे तो दो हो गए। फिर फंदे को सीधा बनाएँगे, तीन हो गए, ऐसे लपेट देंगे तो चार हो गए। तीसरी बार फंदे को सीधा बुनेंगे तो पाँच हो गए। धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे की केबल बनानी है। तो जो बीच वाला फंदा है इसके तीसरे होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा लूज बुनेंगे, यहाँ अंगूठा रखेंगे और तीनों फंदों को ऐसे सीधा बना देंगे। फिर यहाँ पर अंगूठा रखेंगे, तीसरे वाले छेद में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक वहीं से हम एक्स्ट्रा फंदा और बुन लेंगे। इन दोनों फंदों का साइज एक जैसा होना चाहिए। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदे के हम पांच फंदे बनाएँगे। एक बुन लिया, लपेट कर दो हो गए, फिर बुन लेंगे, तीन हो गए, लपेट देंगे तो चार हो गए, फंदे को बुनेंगे तो पांच हो गए। फिर देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बना देंगे। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है। फिर से देख लीजिए, तीन फंदे की केबल बनानी है तो तीसरे छेद में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। फिर हम ये तीन फंदों को सीधा बुनेंगे।
यहाँ पर अंगूठा रखेंगे, यहीं से एक फंदा और हम बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे के हमें पांच फंदे बनाने हैं। तो इस तरह से हमारी ये पहली सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। पांच बुनने के बाद फिर हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब यहाँ तक देखिए बुनने के बाद लास्ट में पांच फंदे बचेंगे, तो तीन फंदे की पहले हम केबल बुनेंगे। तो तीसरे फंदे के तीसरे ही होल में सिलाई डाल लेंगे, एक फंदा बनाया, फिर हम तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे। जो एक्स्ट्रा फंदा हम बुनते हैं वो हल्का आपका लूज होना चाहिए और लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे। ये जो एक्स्ट्रा हमने लंबा बनाया, देखिए इसकी पहचान होती है, इसको ऐसे स्लिप कीजिए, बीच के तीन फंदे हम ये उल्टे बुन लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, ये पहले हम ये जो स्लिप है ये फंदा इसे स्लिप करेंगे, उसके बाद धागे को पीछे की तरफ ले जाएंगे। ये जो तीन फंदे पर हमने केबल बनाई, दो जो एक्स्ट्रा फंदे हैं उनको स्लिप करना है, बीच के तीन फंदे उल्टे आएंगे। धागे को पीछे करेंगे, यहाँ पर जो दो फंदे उल्टे बनाए वो हमारे उल्टी साइड पर सीधे बनेंगे। जो हमने एक फंदे से पांच फंदे बनाए उनको हम यहाँ उल्टा बुन देंगे। पूरी सिलाई में ऐसे ही हमने बुनते जाना है। देखिए पांच हमने उल्टे बुने, धागा पीछे, ये देखिए एक और ये दो, ये पहले वाले दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन पूरा होता है। अब इसी को दोबारा से रिपीट करना है। तो देख लीजिए ये जो एक्स्ट्रा लंबे वाला है इसको हम ऐसे स्लिप करेंगे, बीच के तीन फंदों को ऐसे उल्टा बुन देंगे। यहाँ से भी इस एक्स्ट्रा लंबे वाले को स्लिप करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदे से जो पांच फंदे बनाए इनको हम उल्टा बुन देंगे। इनको आप एक एक करके उल्टा बुन दीजिए। फिर धागा पीछे करेंगे और ये दो फंदे सीधे, ऐसे करते हुए हम इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे कंप्लीट करेंगे।
पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, फिर उसके बाद दूसरे फंदे को भी उल्टा बुनेंगे। तो दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा लंबे वाला है इसे स्लिप करेंगे, इस एक फंदे को ऐसे सीधा बनाएँगे, एक्स्ट्रा लंबे वाले को इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे, बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। देखिए ये फंदा, ये एक्स्ट्रा लंबे वाला, आगे से सिलाई डाल के इन दो का यहाँ एक फंदा बना देंगे। तो देखिए हमारे यहाँ पर जो बढ़ाए हुए फंदे थे वो वापस कम हो गए हैं और हमारी केबल बन गई है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदे के जो पांच फंदे हैं इनको हम सीधा बना देंगे। तो ये देखिए पांच फंदे हमारे सीधे बन गए, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे। स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, धागा पीछे करेंगे, एक्स्ट्रा लंबे वाले फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे और इससे इसके ऊपर से पलट देंगे। बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, ये फंदा और ये एक्स्ट्रा लंबे वाला, आगे से सिलाई डालकर दो का एक बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा पीछे और ये पांच फंदे हम देखिए ऐसे सीधे बुनेंगे। दो उल्टे हो गए, पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। तो धागा पीछे करके ये पांच फंदे बना लीजिए। फिर वापस धागे को अपनी तरफ ले आइए और दो फंदे उल्टे बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, इस एक फंदे को ऐसे स्लिप कर लीजिए, नेक्स्ट फंदे को सीधा बनाएंगे और इसे इसके ऊपर से पलट देंगे। बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, दो फंदे में आगे से सिलाई लेंगे और इसे भी सीधा बनाएंगे। दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे से जो पांच फंदे बनाए इनको हम ऐसे धागा पीछे करके सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, देखिए इस लंबे वाले फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदे को सीधा बनाएंगे और लंबे वाले को ऐसे पलट देंगे। फिर एक सीधा, आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे को ऐसे लेंगे और बीच वाले तीन, सॉरी, एक फंदे को ऐसे बुनेंगे और ये जो लंबे वाला है इसको ऐसे पलट देंगे, क्योंकि तीसरी सिलाई पर ये जो बढ़ाए हुए फंदे हैं इनको हमें वापस कम करना होता है। तो बीच वाले को ऐसे ही हम सीधा बुनेंगे। फिर ये फंदा है, ये एक्स्ट्रा वाला है, इन दोनों में आगे से सिलाई लेकर एक कर देंगे। तो देखिए वापस हमारे फंदे तीन हो गए और लास्ट के दो फंदों को ऐसे उल्टा बुन देंगे। तो तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। इस सिलाई पर आपको जो फंदे सीधे दिखें उनको सीधा बना दीजिए और जो फंदे आपको उल्टे दिखें उनको उल्टा बुनते हुए आप इसकी फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई पर ये वाला डिजाइन तो पहली सिलाई के जैसे रिपीट हो जाएगा और इस वाली डिब्बे को हम कम करेंगे। तो ध्यान से देख लीजिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए एक और ये दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, ये जो तीन फंदे की केबल है इसके बीच वाले फंदे के तीसरे होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे, फिर इन तीन फंदों को सीधा बुन देंगे। ये सीधा बुनने के बाद जिस होल में से ये वाला फंदा बनाया उसी होल में सिलाई डालेंगे और एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन देंगे। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे इस एक फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे, बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, एक और ये दो, इन दोनों को थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। तो यहाँ पर पाँच से तीन फंदे हो गए। पहले वाले दो फंदे छोड़कर देखिए ये ऐसे ले आना है और दो फंदे आपने उल्टे बुन देने हैं। तो यहाँ तक हमारा जो डिजाइन बनता है इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो एक बार आप फिर से ध्यान से देख लीजिए, ये तीन फंदे की केबल बनानी है तो बीच वाले फंदे के तीसरे होल में सिलाई लेंगे, एक फंदा ऐसे बुन लेंगे, फिर तीन फंदों को हम ऐसे धागा पीछे करके सीधा बुनेंगे। यहाँ पर ऐसे अंगूठा लगाएंगे, उसी होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा फिर से एक्स्ट्रा लंबा बुनेंगे। दोनों फंदों का साइज एक जैसा होना चाहिए। धागा अपनी तरफ कर लेंगे, दो फंदे ये उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे ले जाएँगे, इस एक फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक फंदा बुनेंगे, बीच वाले फंदे को सीधा बनाएँगे, एक और ये दो, इन दो फंदों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे देखिए यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसको फिर से रिपीट करना है। तो तीन फंदे की केबल बनानी है, तीसरे फंदे के बीच वाला जो तीसरा होल है उसमें से एक फंदा एक्स्ट्रा बुनेंगे, तीन फंदों को सीधा बनाएँगे, ऐसे अंगूठा लगाएँगे और यहीं से एक फंदा और हम बुन देंगे। तो देखिए एक फंदा ये एक्स्ट्रा हो गया। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, इस एक फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे, बीच वाले फंदे को ऐसे सीधा बनाएँगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे। इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन प्लाई वाली ऊन ली है और नौ नंबर की मैंने सिलाई यूज की है। आप ऊन अपने हिसाब से ले लीजिए जो भी आपको पसंद हो, और सिलाई हमें ऊन के अनुसार लेनी होती है। इस डिजाइन को आप डार्क या लाइट किसी भी तरह के कलर में बना सकती हैं, किसी भी तरह की ऊन में बना सकती हैं। सभी तरह से ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। जितना देखने में सुंदर है उतना ही बुनने में बहुत आसान है। और ये देखिएगा, यहाँ जब आप लास्ट में आएंगी तो इस वाली केबल को बुनना है। बीच वाले फंदे के तीसरे हॉल में से एक फंदा बना लेंगे, फिर तीन फंदों को सीधा बुनेंगे, उसी हॉल में से एक फंदा और हम एक्स्ट्रा बना देंगे। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर आप ध्यान से देखिए कि कैसे कंप्लीट करेंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। ये जो एक्स्ट्रा लंबे वाला फंदा बनाया देखिए इसकी ऐसे अलग पहचान होती है, इसे स्लिप कीजिए। फिर बीच के जो तीन फंदे हैं इनको आप उल्टा बुन लीजिए। एक्स्ट्रा लंबे वाले को फिर से स्लिप कीजिए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे ये सीधे, देखिए एक और ये दो, धागा अपनी तरफ। अब यहाँ पर हमारे तीन फंदे बचे हैं उल्टे, इसको हम उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे। तो देखिए इन दो फंदों को छोड़कर यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करते जाना है।
ये देखिए, छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हुई। अब आज ये इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे कंप्लीट करेंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, दूसरे फंदे को भी उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, एक्स्ट्रा लंबे वाले को ऐसे उतार लेंगे, एक फंदे को सीधा बुनेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से पलट देंगे। बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। तो देखिए वापस हमारे ये तीन फंदे बन गए। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब देखिए धागा पीछे करेंगे, ये जो तीन फंदे हैं इनका हम एक बनाएंगे। तो बीच वाले फंदे को हम इस तरीके से लेंगे ऊपर की साइड से, इस फंदे को उतारेंगे और बैक साइड से सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलट के हम सबसे आगे करेंगे। तीनों फंदों को हल्का सा लूज करेंगे, बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा बना देंगे। तो ये देखिए पहली सिलाई पर एक से हमने पांच बनाए, सातवीं सिलाई पर हमारा वापस एक फंदा आ गया। धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे कीजिए, पहले वाले दो फंदे छोड़कर ये जो आठ फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करना है। देखिए तीन, दो पाँच, एक छः और दो आठ। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। लंबे फंदे को ऐसे लेंगे, अगले फंदे को सीधा बनाएंगे और इसे इसके ऊपर से पलट देंगे। बीच वाला फंदा सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे और ये देखिए ये जो तीन फंदे हैं इसके बीच वाले फंदे को आगे की साइड से ऐसे उठा लेंगे, इसको उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। अब जो बीच का फंदा है इसे पलट के सबसे आगे करेंगे। तीनों फंदों को हल्का सा लूज करेंगे और बैक साइड से तीन का एक बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। लंबे फंदे को ऐसे लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और इसे इसके ऊपर से पलट देंगे। फिर देखिए जो बीच का फंदा है इसे सीधा बुन लेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और यहाँ तीन का एक करना है। तो पहले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर लेंगे, बीच वाले को पलट कर सबसे आगे कर देंगे। तीनों फंदों को लूज करके बैक साइड से तीन का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। देखिए इस केबल को बुनेंगे तो लंबे वाले को ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, इस फंदे को इसके ऊपर से पलट देंगे।
एक फंदा ये सीधा बुनेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे ले जाएंगे, इन तीन का एक करना है तो बीच वाले को ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। बीच वाले को पलट के सबसे आगे करेंगे। पूरी सिलाई में हमने ऐसे ही डिजाइन को बुनते जाना है। तीनों फंदों को लूज करने के बाद बैक साइड से तीन का एक कर देंगे तो ये हमारी जो डिब्बी है ये कंप्लीट हो जाती है। ये दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, इस फंदे को स्लिप कीजिए, एक फंदे को सीधा बनाकर लंबे वाले को इसके ऊपर से पलट दीजिए, फिर बीच का फंदा सीधा और आगे से सिलाई डालकर दो का एक, लास्ट के दो फंदे हमने उल्टे बना दिए। तो ये देखिए सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। आठवीं सिलाई पर आपको जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बना दीजिए। सीधे हैं तो सीधे बनाइए और उल्टे हों तो उनको उल्टा बना दीजिए। इस डिजाइन में ऊन थोड़ी सी ज़्यादा लगती है, तो अगर आप इस डिजाइन से जैसे लेडीज कारडीगन जैकेट बुनना चाहती हैं तो आप थोड़ी सी ऊन ज़्यादा ले लीजिए, कम से कम 100 ग्राम ऊन आपको ज़्यादा लेनी होगी तो आपके प्रोजेक्ट में ऊन कम नहीं पड़ेगी। तो जितना प्रोजेक्ट आपको बुनना है उसी के हिसाब से थोड़ी सी ऊन ज़्यादा लेके रखिए, इसमें ऊन थोड़ी ज़्यादा लगती है। तो आठवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे बुनते हुए इसे कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। जब हमारी ये एक डिब्बी कंप्लीट होती है तो इस वाली केबल की दो डिब्बियां कंप्लीट हो जाती हैं। अब आप इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाइए तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग करते टाइम अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो जैसे मैंने यहाँ से आपको पहली सिलाई बुननी बताई है, वीडियो को रिपीट करके और यहाँ से आप इसे बुनना शुरू कर दीजिए तो आपका डिजाइन रिपीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.